विश्व कप विजेता पूर्व सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर भारतीय क्रिकेट टीम के नए कोच होंगे। मंगलवार को BCCI ने भारतीय क्रिकेट टीम के नए हेड कोच का ऐलान कर दिया। 2011 वनडे विश्व कप की जीत में टीम इंडिया के लिए अहम भूमिका निभाने वाले गौतम गंभीर का नाम काफ़ी दिनों से चल रहा था। दरअसल राहुल द्रविड़ का कार्यकाल टी वर्ल्ड कप तक ही था, जिसे जीतकर टीम इंडिया ने राहुल द्रविड़ को शानदार विदाई दी। भारत के कोच के रूप में गंभीर का पहला काम 27 जुलाई से शुरू होने जा रहे श्रीलंका दौरे से होगा। इस दौरे पर टीम इंडिया तीन टी और तीन वनडे मैच खेलेगी। BCCI ने बताया कि अशोक मल्होत्रा, जतिन परांजपे और सुलक्षणा नाइक की क्रिकेट सलाहकार समिति ने मंगलवार को एक सुर में गौतम गंभीर की सिफारिश की थी। एक खिलाड़ी के रूप में गंभीर ने 2012 और 2014 में कोलकाता नाइट राइडर्स को आईपीएल खिताब दिलाया। इसके बाद 2024 में आईपीएल खिताब जीतने वाली केकेआर के लिए गौतम गंभीर ने मेंटर की भूमिका निभाई। कोच का ऐलान होने के बाद गौतम गंभीर ने कहा, अपने तिरंगे, अपने लोगों, अपने देश की सेवा करना अत्यंत सम्मान की बात है। मैं इस मौके पर राहुल द्रविड़ और उनके सहयोगी स्टाफ को टीम के साथ उनके शानदार प्रदर्शन के लिए बधाई देना चाहता हूँ। मैं टीम इंडिया के लिए मुख्य कोच की भूमिका निभाने के लिए सम्मानित और उत्साहित हूँ। गंभीर ने कहा कि मैंने अपने खेल के दिनों में भारतीय जर्सी पहनकर हमेशा गर्व महसूस किया है और जब मैं ये नई भूमिका निभाऊँगा तो भी अलग नहीं होगा। गंभीर ने कहा कि वे BCCI, वीवीएस लक्ष्मण, सहयोगी स्टाफ और सबसे महत्वपूर्ण खिलाड़ियों के साथ मिलकर काम करने के लिए उत्सुक हैं, क्योंकि हम आगामी टूर्नामेंटों में सफलता हासिल करने की दिशा में काम कर रहे हैं।